मां के मुझफरपूर स्टेशन पर मौत जगाने की कोशिश करते हुए मासूम बच्चे का वीडियो वारल आए जानते हैं इस दर्दनाक मंजर के बारे में बिहार के मुझफरपूर रेलवे स्टेशन पर अपनी मां के कफन के साथ एक मासूम बच्चे का खेलते हुए वीडियो काफी तेजी से वारल हो रहा है मिर्दक महिला गुझरात के श्रमिक ट्रेन के द्वारा मुझफरपूर जंक्शन पहुँची थी इस क्लिप में देखा जा सकता है कि महिला जमीन पर पड़ी हुई है और उसे एक कपड़े से ढगा गया है लेकिन उसका बच्चा उसके कफन से खेल रहा है और उसे हटाने की कोशिश कर रहा है वारल वीडियो में महिला के शव के साथ उसका बेटा खेलते हुए दिख रहा है और बताया जा रहा है कि उस महिला की मौत भूख से हुई है हाला कि रेल्वे ने कहा है कि महिला की मौत बीमारी की वज़े से हुई है रेल्वे डियस्पी रमाकान तुपाध्याई ने बदाया कि गुजरात से आ रही कटिहार की महिला की मौत किसी बीमारी से हो गई थी इस वीडियो को ट्वीट करते हुए बिहार के पूर्व उपमुक्यमंत्री तेजस्वी यादो के सलागार संजय यादो ने लिखा छोटे बच्चों को नहीं मालूम कि जिस चादर के साथ वो खेल रहा है वो हमेशा के लिए मौत की गहरी नीन सोच चुकी उसकी मा की कफन है और बिना खातून के पती दो साल पहले उन्हें छोड़के जा चुके हैं ततकाल दोनों बच्चों के लिए हम पांच लाग की आर्दिक मदद कर रहे हैं ताकि वयस्क होने तक उनके नाम एफटी रहे उनकी पढ़ाई का जिम्मा और साथ ही देखभाल करने वाले नजदी क पारिवारिक सदस्य को ग्रह जला कटियार में ही नौकरी देंगे तो इस दर्द भरे वीडियो के बारे में आपकी क्यारा है नीचे हमें कॉमेंट स्क्षन में कॉमेंट करके ज़रूर बताईए और इस वीडियो को फेस्बूक और वाटसप पर जादा से जादा शेयर करें करेंसे जाताईए पर जादा से जादा से जादा से जादा है